व्लॉग का टाइटल डाला है, सनी मुझे छोड़कर चले गए, और रोने वाली इमोजी लगा दी है। साथ साथ जो व्लॉग के अंदर भी सारा के सारा ऐसा दिखाया है जैसे बहुत ज़्यादा डिप्रेस्ड है। सोचिए अगर सचमुच में वो छोड़कर चला जाए तो ये क्या करने वाली है या क्या हाल हो जाना है इसका। क्या ये टाइटल ठीक था? ये टाइटल ठीक नहीं है क्योंकि इसका असली मीनिंग अलग है और ये जो दिखाना चाहती है वो अलग है। ये मिरर पे वही लाइट डाल रही है जो कि रिफ्लेक्ट होकर आप तक पहुँचे, और असल चीज़ क्या है वो मिरर के पीछे वो आपको कभी दिखाती नहीं है। क्या इसने एक बार भी बताया कि वो क्यों और किस काम से गया है वो? इसके पीछे की सारी स्टोरी हम बताएंगे, बने रहिए हमारे साथ इस video में। Aaj ki Charchaa में आपका स्वागत है। जो लोग चैनल पर पहली बार आए हैं तो प्लीज़ subscribe कर लें और बेल आइकन भी दबा दें, जिससे आने वाली video की इन्फॉर्मेशन आपको टाइम से मिल जाए। ना ही इसने पिछले व्लॉग में कुछ ऐसा बताया कि वो Funny जाने वाला है या उसकी कोई प्रिपरेशन करनी है। अब ऐसा तो नहीं होता था कि मुँह उठाए और चल दिए आप कहीं पर भी और कभी भी चल दिए, ऐसा होता नहीं है। नॉर्मली क्या होता है कि जो प्रोग्राम होते हैं उन प्रोग्राम के अकॉर्डिंग आप अरेंज करते हैं सब कुछ। तो ये एक व्लॉग बनाती है, टाइटल डालती है और उसके बाद में उसको बाय बाय करती हुई दिखाई देती है कि वो किस तरह से उसको छोड़ने जा रही है। घर का हर आदमी उसको टीज़ कर रहा है इस बात के लिए, रोई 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 और रोई के नहीं रोई। और उसके बाद में जब वो स्टेशन पर छोड़ने जाते हैं तब भी उसके बाद में भी यही बात करते हैं कि वो रोई के नहीं रोई। अब ये तो पूरा इसके फेस से दिखाई देता है, चाहे वो गाड़ी में बैठी हो, चाहे वो स्टेशन पे हो, चाहे स्टेशन से आने के बाद में, वो तो सारा कुछ दिखाई देता है, इसके चेहरे से सब कुछ पढ़ा जा सकता है। अब हम बताते हैं असली कारण क्या है उसके इस तरह से जाने का। देखिए, आ, उसकी जो सिस्टर थी वो सऊदी से आई हुई थी और अभी तक वो जो Maudaha में ही थी। अब वो उसको जाने का टाइम आ गया है तो अब वो जो वापस जा रही है। अब Funny भाई तो बड़े बेफिक्री से आराम से यहाँ पे मस्ती ले रहे थे मुंबई में, उन्हें तो इस बात का शायद ख्याल भी नहीं होगा बिल्कुल भी। अब वहाँ से कॉल आया होगा कि भाई किसी तरीके से भी आपको यहाँ आना पड़ेगा क्योंकि आपकी सिस्टर जा रही है, क्योंकि एक ही सिस्टर है, एक ही भाई है। अब बताइए ऐसी कौन सिस्टर होगी जो जाने से पहले, वो भी विदेश जा रही है, अपने घर जा रही है, कि अपने भाई से नहीं मिलना चाहती होगी। तो डेफिनेटली वहाँ से कॉल आया होगा और इनको उसके लिए यहाँ से जाना पड़ा। अब देखने वाली बात यह है कि अगर ये जा रहा है तो फिर ये जो साथ में इसकी जो मालकिन है वो क्यों नहीं गई वहाँ पर, क्योंकि उसकी भी तो वो कुछ ना कुछ लगती है। क्या ना जाने का कारण काम है? ऐसा कौन सा काम चल रहा है जिसके लिए कि ये यहाँ पर रुक कर वो काम करा लेगी? आपने देख ही लिया वहाँ से किस तरह से सर पे पैर रखकर वहाँ से भागे थे, और यहाँ पर इतने दिनों में आने के बाद में इन्होंने कौन से तीर मार लिए? सब वही बर्थडे, शॉपिंग, खाना पीना, रात को जागना और उसके बाद में फिर रात के एक बजे दो बजे वॉक करना, सुबह फिर देर से जागना और फिर वही सब साइकिल दोबारा से शुरू कर देना। अब देखिए वो लगभग जो है बीस से पच्चीस दिन यहाँ पर रहकर जा रही है, तो डेफिनेटली वो अपने घर पे काफ़ी दिन रुकी होगी, क्योंकि उसने ससुराल में ईद करी और ईद करने के बाद में थोड़ा और टाइम वहाँ पे स्पेंड किया होगा, उसके बाद में वो अपनी माँ के पास रह आके रही होगी। ऐसा कभी भी नहीं हो सकता कि कोई लड़की अपने मायके में टाइम ज़्यादा स्पेंड ना करे, तो ऐसे ही उसने टाइम स्पेंड किया होगा। लेकिन उसकी भाभी कहाँ है, उसका भैया कहाँ है? तो घर में जिन जिन लोगों की ज़रूरत होती है, घर के पूरे लोगों की ज़रूरत होती है, जिनको वो देखने आते हैं, इतनी दूर से देखने आते हैं, अच्छी इच्छा ये रहती है कि सबके साथ में एक टाइम स्पेंड करेंगे, एक लाइफ टाइम स्पेंड करेंगे और वहाँ पे एंजॉय करेंगे और एक मेमोरी क्रिएट होगी और वो मेमोरी नेक्स्ट टाइम की विज़िट से पहले पहले तक वो ताज़ा रहेगी और उसको हमेशा अपने साथ रखेंगे। पर ये इतनी सेल्फिश है कि इन सब में इसका कोई मैटर नहीं है और ना ही ये इस तरह की चीज़ों में इन्वॉल्व होती है। इसके ना जाने का रीज़न कोई वो नहीं है कि इससे यहाँ पे कोई काम है या जिसकी वजह से काम रुक जाएगा, और ऐसा भी नहीं है। ये बड़े शॉर्ट पीरियड के लिए भी वहाँ पे गई है और जाकर वापस आ गई है, जैसे कि फोर टू फाइव डेज़ में वापस भी आई है। तो ऐसा कोई रीज़न नहीं था जिसके ये कहा जाए कि ये वहाँ पर जा नहीं सकती थी। एज ए मतलब रेस्पेक्ट, एज ए गेस्चर के भी वो अपनी नंद को छोड़ने जा रही है, उसकी इतनी दूर से आई है और फिर उसके साथ में हो सकता है तीन से चार दिन और स्पेंड किए, उसके बाद में उसको वहाँ पर ड्रॉप कर दिया, लखनऊ एयरपोर्ट ड्रॉप कर दिया। तो कहीं भी कोई ऐसा रीज़न दिखाई नहीं देता है ना जाने का, लेकिन जो रीज़न है ना जाने का वो हम बताते हैं, वो ये है कि जब वहाँ से हर तरह से लड़कर भागी थी, एकदम से रैंडमली भागी थी और बिना किसी प्लान के भागी थी, बिना किसी तैयारी के भागी थी, तो अब किस मुंह से वहाँ पर वहाँ चली जाए। इन एक्चुअल में देखा जाए तो एक्सेप्टेबिलिटी अगर इसके मम्मी और पापा यानी सास ससुर ने इसको कर लिया है थोड़ा बहुत, लेकिन वो जो नंद आई है उसके साथ में एक्सेप्टेबिलिटी अभी भी नहीं है। दोनों के जो विचार हैं या दोनों की जो बातें हैं वो बिल्कुल नहीं मिलती। देखिए जो पुरानी बातें हो जाती हैं हो जाती हैं, लेकिन आपको एक बैलेंस बना के चलना होता है कि भाई चलो ये सब हो गया, अब यहाँ पर इस तरह से यहाँ पे इसको एंड करते हैं और एक नई स्टोरी शुरू करते हैं और एक हेल्दी रिलेशन बनाने की कोशिश करते हैं। देखिए उसका हिजाब कहीं से भी इसके रिलेशन में कहीं आड़े थोड़ा ना आता है। आप लोग उनके साथ तो टाइम स्पेंड कीजिए, उनके लिए कुछ काम कीजिए, तो डेफिनेटली वो आपके बारे में भी सोचेंगे और आपको अच्छा भी कहेंगे। पर फ्रेंड्स वहाँ पर तो दिल घबराने लगता है, बहुत ज़्यादा घबराहट होती है ना वहाँ पर। वहाँ पर अकेले रहा भी नहीं जाता, सिर्फ ऊपर ही ऊपर रहा जाता है, नीचे तो आया ही नहीं जाता बिल्कुल भी। और ऊपर रहने के लिए भी कोई ना कोई चाहिए, वो चाहे वो छोटी छोटी लड़कियाँ हों जो इस पूरा टाइम स्पेंड करें, या फिर जो बड़ी जो इसकी माता जी बनती हैं दूसरी, वो खाला हो वो हो, लेकिन कोई ना कोई उसको टाइम स्पेंड करने के लिए वहाँ पर चाहिए, अदरवाइज़ तो वहाँ पर उसको डर लगता है, अकेले रहने में भी डर लगता है। चलिए जब डर की बात चल पड़ी है तो ये भी देखिए ना कि वो कह रही है कि भाई क्या हो गया, क्यों ऐसे हो रही है कि मुझे डर लग रहा है क्योंकि तुम अकेले जा रहे हो। हाँ भाई बहुत छोटा बच्चा है, बकरी का बच्चा है, तो वो रास्ते में अगर इधर उधर हो गया या किसी ने कुछ कर दिया तो क्या होगा। इसलिए बहुत ही बहुत बहुत समझदार आदमी को उसके साथ भेजा जा रहा है, यानी वो जो आया है इरशाद वो उसके उनके साथ में भेजा जा रहा है कि जाओ जाके इनका ध्यान रखना, रास्ते में गुटके उटके की बिल्कुल भी कमी नहीं होनी चाहिए और सारे गुटके जो टाइम से प्रोवाइड करते रहना इनको। ये Funny अकेला सऊदी अरबिया जा सकता है, अकेले सऊदी अरबिया से आ सकता है, अकेले सऊदी अरेबिया में टाइम स्पेंड कर सकता है, साल भर से ऊपर वहाँ रह सकता है, लेकिन यहाँ से मुंबई से Maudaha जाना बहुत ख़तरनाक है, बहुत ख़तरनाक रास्ते पड़ते हैं, पता नहीं उसको क्या हो जाए, कोई क्या सुंघा दे, क्या खिला दे, क्या कर दे।
ये सारा सारा डर बना हुआ। एक्चुअल में डर ये नहीं है, अब डर भी हम आपको बताते हैं। डर ये है कि वहाँ से ये लड़ झगड़ के आई थी और लड़ झगड़ के रैंडमली एकदम से भागी थी वहाँ से सर पे पैर रख के, लेकिन अब जब ये जा रहा है और ये नहीं जा रही है क्योंकि इसकी हिम्मत ही नहीं हो रही है, और या ये कहिए कि इतनी एरोगेंट है कि वहाँ पर जाके उनका सामना करना नहीं चाहती, तो इसलिए जो है अब ये ही जा रहा है। तो अब उसको सबसे बड़ा डर पता है क्या है? डर ये है कि दोनों की दोनों इसको कुछ ऐसा ना सिखा दें, कुछ ऐसी बातें ना बता दें जिससे कि उसका दिमाग बदल जाए या फिर वो आके थोड़ा सा दूसरी तरह से बिहेव करे। सबसे बड़ा डर, सबसे बड़ा डर जो उसको है वो ये है। ये डर नहीं है कि रास्ते में ये इधर उधर हो जाएगा, भटक जाएगा या इसके साथ में कुछ हो सकता है, ऐसा कुछ भी नहीं है। उसको डर सबसे ज़्यादा अपनों से ही है। देखकर और सोचकर बड़ा ही दुख होता है कि ये टाइम आ गया है कि अपनी फैमिली से मिलने के लिए भी ये फ्रीली नहीं मिल सकता और उसको अपने घर जाने के लिए भी इससे इजाज़त चाहिए और उसके बाद में ये वहाँ जा पाएगा और अपने लोगों के साथ में बात कर पाएगा, टाइम स्पेंड कर पाएगा। असल में शादी जो है ना, जो हुई है तो ये नहीं हुई है कि भैया ये वो ब्याया गया है यहाँ मुंबई में या ये ब्याई गई है वहाँ पर Maudaha में, ये उल्टा हुआ है। उन्होंने जो है अपना लड़का जो है मुंबई में दे दिया है या ब्याह दिया है, इसलिए जो है अब वो उनके बस में है। अब भैया जब जब टाइम मिलेगा वो अपने मायके में जाकर मिल कर आएगा। अब हम देखिए बार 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 इसी की बात करते हैं कि ये इस तरह का व्यवहार करती है जिसकी वजह से कि वहाँ पर वो अपने माँ बाप और इन सब के साथ में नहीं रह पाता और अपनी फैमिली के टाइम में स्पेंड नहीं कर पाता टाइम को, और साथ साथ अपनी सिस्टर के लिए भी जो उसको इज्जत अपने बहनोई के लिए जो देनी चाहिए थी या जो टाइम स्पेंड करना वो नहीं कर रहा है। असल में ये एक पक्ष है, दूसरा पक्ष ये भी है कि भाई सारी सारे दोष इसी को क्यों दें, ये क्या समझदार नहीं है, इसकी उम्र भी तो तीस साल से ऊपर है, ठीक है उससे एक दो साल छोटा है, लेकिन इसकी उम्र भी तो पूरी है। एटीन के बाद में सब लोग जो अपने वयस्क हो जाते हैं, एडल्ट हो जाते हैं, तो उनको अपने फैसले खुद लेने की पूरी की पूरी आज़ादी होती है। लेकिन क्या उसको नहीं पता कि उसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी अपने मदर फादर के साथ में क्या है, अपनी सिस्टर के साथ में क्या है, अपने बहनोई के साथ में क्या है, अपने भांजे भांजी छोटे छोटे उसको मामा मामा कह के बिल्कुल उसके गले लग जाते हैं, उसको इतना प्यार करते हैं, उन सब के लिए रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ की क्या है और क्या इसका प्यार है उनके लिए। तो पूरा का पूरा इसमें सहभागी कह लीजिए गलती जो है इसकी भी है। और किस तरीके से ये लट्टू की तरह से, पूंछ की तरह से ये उसके पीछे पीछे घूम रहा है, सारी मर्यादाओं को, सारी तमीज़ को, सारे अदब को ताक पर रखकर हुए, ये भी तो पूरी तरीके से गलत ही कर रहा है। अब बात करते हैं कि लोगों, लोग जो है किस तरह कमेंट कर रहे हैं। लोग भी यही सेम टाइप के कमेंट कर रहे हैं कि इसको खुद जाना चाहिए था और वहाँ पर जाकर उनके साथ में टाइम स्पेंड करना चाहिए था और अपना जो फ़र्ज़ है एक भाभी होने के नाते, एक बहू होने के नाते, वो निभाना चाहिए था। अब शहजादी ने एक स्टोरी भी लगाई है और वो स्टोरी जो दो लगाई हैं, एक स्टोरी में लगाया है कि उसका जो भांजा है जो वहाँ सऊदी से आया है, उसने स्टोरी लगाई है बाय बाय India और we miss you in India, इस तरह से कुछ स्टोरी लगाई है और इंडिगो का लोगो बना हुआ है उसमें। और वो स्टोरी भी इसको उसने टैग नहीं कर रखी है, इसका नाम या ऐसा कुछ नहीं है, उसने नेचुरल वे में वो स्टोरी लगाई है जो इसने अपने स्टोरी में शेयर करी है इंस्टाग्राम पे। इसके साथ में एक स्टोरी और शेयर करी है जो जैसे किसी ने उस स्टोरी को कभी आज तक सुना ही ना हो, और वो स्टोरी जो है वो एक गधे की है कि गधे के साथ में दो वाइफ हस्बैंड जा रहे थे। कई बार ये ये स्टोरी जब बाप बेटे के लिए भी सुनाई जाती है और वो कि भी लोग क्या कहेंगे कि भी ये खाली जा रहा है और आप जो है इस तरह से पैदल जा रहे हो कि इनमें अकल नहीं है। फिर वो दोनों उस पर बैठ जाते हैं तो फिर लोग ये कहते हैं कि भैया कितने बदतमीज़ और कितने जाहिर लोग हैं कि एक जानवर के ऊपर इतना बोझ लाद दिया। फिर उसके बाद में वो एक उतर जाता है, एक पैदल चलने लगता है। तो मतलब आप समझ गए होंगे कि किस तरह की स्टोरी है, किस तरह के कमेंट होंगे। फिर वाइस वर्सा कमेंट आते हैं कि वाइफ बैठी है तो हस्बैंड क्यों क्यों पैदल चल रहा है और हस्बैंड बैठा है तो फिर वाइफ क्यों पैदल चल रही है। तो कुल मिला के ये है, वो ये कहना चाहती है कि आप कुछ भी कर लो, कैसा भी कर लो, लोग तो कुछ ना कुछ कहेंगे, भाई बिल्कुल कहेंगे, और कुछ भी कर लो नहीं, आप जो जो करते हो उसके ऊपर ही कहते हैं और उसी के ऊपर। और हम क्या कहते हैं, आपके व्यूवर्स आपको खुद आईना दिखा रहे हैं लगातार। आपने जो जो भी कुछ कर रहे हो, आप सोच रहे हो कि आप बहुत अच्छा कर रहे हो और आगे और उसको सुधारने के लिए, भूलने के लिए नई नई स्टोरियाँ और डाल देते हो उस साथ में कि भाई अब वो पुरानी चीज़ों पर कभी बात ही नहीं करते। लेकिन देखा जाए तो आपके ही व्यूअर आपको आईना दिखा रहे हैं। और अब जो ये फोर मिलियन और फाइव मिलियन का जो आप सपना पाल के बैठे हो ना, ये सपना पूरा होने वाला नहीं है। फोर मिलियन हो सकता है कि एक, एक, एक डेढ़ साल में आपका कुछ हो जाए धीरे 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 करके। फाइव मिलियन तो भूल जाओ कई सालों के लिए, क्योंकि दिन प्रतिदिन आपकी जो हरकतें हैं उस सब के ऊपर ट्रोलिंग इतनी ज़्यादा बढ़ती जा रही है, लोग आपको लाइक नहीं कर रहे हैं, डिसलाइक कर रहे हैं। और फिर ये भी देखो कि वो अब सिर्फ जो है ना इसलिए नहीं देख रहे कि आप अच्छे हो, इसलिए देख रहे हैं कि क्या क्या गलत काम कर रहे हो। ऐसे लोगों की देखने वालों की संख्या बढ़ती जा रही है। इस बात का पता इस बात से भी चलता है कि आप एक व्लॉग डालते हो, शहजादी एक व्लॉग डालती है और उसके ऊपर तीन चार फोटो चिपका देती है कि इसमें क्या क्या इसमें आने वाला है, और उसके बाद में भी वो व्लॉग जब बहुत अच्छी तरह से नहीं चलता, उस पर ज़्यादा व्यूअरशिप नहीं आती है, तो उसके ऊपर वो हटाकर वो दूसरा थंबनेल लगाती है। ऐसा थंबनेल दूसरा बदलने की ज़रूरत क्या थी? जब आपको व्यू आ रहे हैं तो आपको ज़रूरत क्या है? आपको व्यू एक्चुअल में आ नहीं रहे। और दूसरा, बार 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 आप व्यूअर से सवाल करते हो, छोटे मोटे बिल्कुल आम सवाल जिनका जवाब जो है कोई छोटा बच्चा भी दे सकता है, जिससे कि आपकी video पे एंगेजमेंट बढ़े और कम से कम उसको आंसर देने के लिए ही लोग वहाँ पर लिखें। अरे पूछना ही है तो अपनी ज़िंदगी के अहम सवालों के बारे में पूछो ना। देखो लोग किस तरह से बात करते हैं, किस तरह से आपको सलाह देते हैं। अपने व्लॉग के नीचे ही देख लो, आपको लाइक करने का मौका नहीं मिल रहा, बहुत मुश्किल से आपने कुछ ही लोगों को हार्ट दे रखे हैं, बाकी सब कमेंट को ऐसे छोड़ दिया और हो सकता है वो आप वो कुछ दिन बाद में वो डिलीट भी हो जाएं। इसके व्लॉग का रिव्यू हम फिर कभी करेंगे। इस पॉडकास्ट को यहीं एंड करते हैं। ये पॉडकास्ट आपको पसंद आया हो तो प्लीज़ लाइक कीजिए, subscribe कीजिए और शेयर कीजिए। Thank you, धन्यवाद, शुक्रिया।